फैशन की दुनिया में इन दिनों एक नाम हर किसी की जुबान पर है, वो नाम है उर्फी जावेद। ओटीटी में एंट्री लेने वाली उर्फी ने अपने स्टाइल से हर किसी के दिल में खास जगह बना ली है। अब फैंस उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानना चाहते हैं। एक्ट्रेस उर्फी जावेद मूल रूप से उत्तर प्रदेश के लखनऊ के रहने वाली है। 15 अक्टूबर उन्नीस सौ सतानवे में जन्मी उर्फी जावेद अब 26 साल की है, जिन्होंने मास कम्युनिकेशन की पढ़ाई की। वो मीडिया में आना चाहती थी, लेकिन उन्हें एक्टिंग का शौक था, लिहाजा काफ़ी कम उम्र में ही उर्फी मुंबई आ गई। 2016 में उन्हें बड़े भैया की दुल्हनिया में अवनी पंत नाम का किरदार निभाने का मौका मिला। इसके बाद उसी साल उन्हें चंद्र नंदिनी सीरियल मिला, जिसमें वो छाया के किरदार में नजर आई। इसके अलावा दुर्गा उनका जाना माना शो है, जिसमें वो पॉपुलर हुई। इसके अलावा उर्फी बेपनाह, ये रिश्ता क्या कहलाता है और कसौटी ज़िंदगी की जैसे सीरियल का भी हिस्सा रही। 2020 में वो इतनी पॉपुलर हुई कि 2021 में उन्हें बिग बॉस ओटीटी में आने का न्योता दिया गया। जब तक उर्फी जावेद सीरियल्स में नजर आ रही थी तब तक उनकी पहचान सीमित थी, लेकिन क्योंकि यूथ इस सीरियल से दूर रहता है, लेकिन जब वो बिग बॉस ओटीटी के पहले सीजन में दिखी तो यूथ में वो छा गई। खास तौर से उनके ड्रेसिंग सेंस और स्टाइल के चर्चे होने लगे और आज वो स्टाइलिश डीवा बन चुकी है। सोशल मीडिया पर अक्सर वो अपने स्टाइल को लेकर ही सुर्खियां बटोरती रहती है। उर्फी जावेद ने एक इंटरव्यू में बताया था कि वो अपनी ज़िंदगी में क्या कुछ झेल चुकी है। एक गलतफहमी की वजह से उनके परिवार से उनके रिश्ते कुछ ठीक नहीं रहे। दो साल तक मानसिक उत्पीड़न झेलने के बाद उर्फी ने खुद को संभाला और अपनी ज़िंदगी पर ध्यान दिया। आज मुंबई की चकाचौंध की दुनिया में उर्फी छोटा ही सही एक सितारा जरूर बन चुकी है। और जावेद ने कई बार ऐसे भी दिन देखे जब उनके पास काम नहीं होता था। एक इंटरव्यू में एक्ट्रेस ने बताया कि उनके जीवन में संघर्ष तो काफ़ी भयंकर रहे हैं। मुकाम तक पहुंचने के लिए उन्होंने कड़ी मेहनत की है। उर्फी जावेद ने लखनऊ के सिटी मॉनेस्ट्री स्कूल और एमिटी कॉलेज में अपनी पढ़ाई की है। एक्ट्रेस बनने से पहले वो फैशन डिजाइनर के तौर पर काम करती थी। उर्फी जावेद की फ़ैन फॉलोइंग सोशल मीडिया पर भी देखने को मिलती है। उर्फी के इंस्टाग्राम पर 1.7 मिलियन फॉलोअर्स हैं। फैंस को उनका हर बोल्ड अंदाज काफ़ी पसंद आता है। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।